Hello friends, VIDYAPEETH STUDY POINT में आप सभी का स्वागत है। आज का जो क्लास देखेंगे बिहार अवर निरीक्षक समसामयिक ghatna chakra के संपूर्ण कंप्यूटर साइंस से लिया गया है। इससे पहले इस बुक का सारा जो सिलेबस कंप्लीट करा दिया गया है, तो आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर के सारा वीडियो देख लीजिए। साथ ही यदि कंप्यूटर साइंस का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है, वहां जाकर के आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्लीज़ क्लास को लाइक करिएगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज के क्लास पे चलते हैं। फर्स्ट चैप्टर इसमें दिया हुआ है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का संक्षिप्त रूप एमएस ऑफिस होता है, जिसका प्रयोग कार्यालय से संबंधित कार्यों में किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सॉफ्टवेयर को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा विकसित किया गया है। माइक्रोसॉफ्ट एक अमेरिकन कंपनी है, जिसका संस्थापक देखेंगे तो पॉल एलन एवं बिल गेट्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के कुछ लोकप्रिय संस्करण जैसे निम्नलिखित है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 97 आया था, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2000 एवं 2003, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सपी आया था, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 और आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है 2019 आया था। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के निम्नलिखित पार्ट देखेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस होता है, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक होता है, माइक्रोसॉफ्ट इंफोपाथ डिजाइनर होता है, माइक्रोसॉफ्ट वन नोट होता है, माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मुख्यतः दो प्रकार के फॉर्मेटिंग होते हैं, जैसे कि कैरेक्टर फॉर्मेटिंग और पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो है स्टेटस बार वर्तमान प्रलेखन के बारे में जानकारी प्रदान करता है। एमएस वर्ड को रन कमांड द्वारा खोलने के लिए बिन वर्ड टाइप किया करते हैं। प्रिंट प्रीव्यू दस्तावेज को प्रिंट करने से पूर्व देखने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज जैसे पत्र, विवरण, संदेश आदि को बनाने अथवा उन पर कार्य करने से सहायता प्रदान करता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो है शब्दकोश फंक्शन द्वारा वाक्य विन्यास में हुई गड़बड़ी की जांच कर उसमें सुधार किया जा सकता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की विंडोज के प्रमुख भाग देखेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के दस्तावेज का नाम टाइटल बार में दर्शाया जाता है। फाइल टैब के प्रयोग द्वारा फाइल की जानकारी को व्यवस्थित किया जाता है। यह फंक्शन दस्तावेज को सुरक्षित करने तथा साझा करने एवं प्रिंट करने की सुविधा भी प्रदान करता है। क्विक एक्सेस टूलबार के अंतर्गत देखेंगे तो सुरक्षित करना, अंडू करना, रीडू करना जैसे निर्देश कमांड प्रदर्शित होते हैं। प्रविष्ट बिंदु यानी इंसर्शन पॉइंट स्क्रीन स्क्रीन पर दिखाई गई देने वाली लाइन है जो आपके द्वारा टाइप किए हुए टेक्स्ट को प्रदर्शित करता है। स्क्रॉल बार जो देखेंगे दस्तावेज को ब्राउज करने की सुविधा प्रदान करता है। स्टेट बार्स में देखेंगे तो स्क्रीन को प्रदर्शित हो रहे दस्तावेज क्षेत्र का वर्णन करता है एवं प्रविष्ट बिंदु की स्थिति को दिखाता है।
नेक्स्ट देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड शॉर्टकट कुंजियों के बारे में और उनका क्या कार्य है इसके बारे में देखेंगे। तो कंट्रोल प्लस एक बटन जब यूज करेंगे तो पेज पर उपस्थित टेक्स्ट, छवि, तालिका इत्यादि को एक साथ चयनित करता है। कंट्रोल प्लस बी देखेंगे तो चयनित टेक्स्ट जैसे शब्द, वाक्य, पैराग्राफ इत्यादि को बोल्ड करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस सी देखेंगे तो पेज पर उपस्थित चयनित सामग्री की लिपि को कॉपी बनाने में होता है। कंट्रोल प्लस डी का यूज करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस ई का यूज करेंगे तो चयनित टेक्स्ट को पेज के माध्यम से सेंटर में करने के लिए यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस एफ का प्रयोग देखेंगे तो किसी टेक्स्ट को खोजने में इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस जी का प्रयोग देखें तो इसका प्रयोग गो टू डायलॉग बॉक्स को खोलने या ओपन में किया जाता है। इस फंक्शन के प्रयोग के द्वारा दस्तावेज किसी विशेष पेज, हेडिंग, भाग इत्यादि का नाम प्रविष्ट नेम इंटर कर उस जगह पर सीधे पहुंच या जंप किया जा सकता है। कंट्रोल प्लस एच का प्रयोग देखेंगे तो इसका प्रयोग जो है रिप्लेस डायलॉग बॉक्स को खोलने या ओपन में किया जाता है। रिप्लेस डायलॉग बॉक्स द्वारा दस्तावेज डॉक्यूमेंट के विशेष टेक्स्ट, स्पेसिफिक टेक्स्ट को किसी दूसरे टेक्स्ट में बदल या चेंज कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस आई का प्रयोग देखेंगे तो चयनित टेक्स्ट को सेलेक्ट जो पैराग्राफ होता है इसका इटालियन फॉन्ट में चेंज किया जाता है। कंट्रोल प्लस जे का प्रयोग देखेंगे चयनित परिच्छेद में सेलेक्ट पैराग्राफ को समायोजित यानी जस्टिफाई करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एल का देखेंगे तो किसी चयनित टेक्स्ट का यानी सेलेक्टेड टेक्स्ट को पेज पर बाईं लेफ्ट और संरेखित अलाइन करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग देखेंगे तो टेक्स्ट जो चयनित टेक्स्ट होता है यानी सेलेक्टेड टेक्स्ट को मध्य में करने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस एन का इसका प्रयोग नए दस्तावेज फाइल को खोलने या ओपन करने में किया जाता है। कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग देखेंगे तो कंप्यूटर में पहले से सुरक्षित यानी जो सेव डाटा होता है या वर्ड दस्तावेज को खोलने या ओपन में इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग देखेंगे तो इस प्रयोग से वर्ड दस्तावेज यानी वर्ड डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने में इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस क्यू का यूज देखेंगे तो चयनित टेक्स्ट यानी सिलेक्टेड टेक्स्ट को बाएं लेफ्ट को संरक्षित करने या इसके यूज में किया जाता है। कंट्रोल प्लस आर का प्रयोग देखेंगे तो चयनित टेक्स्ट यानी सिलेक्टेड टेक्स्ट को दाईं या राइट ओर जो है संरेखित या अलाइन करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस एस का देखेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज जो माइक्रो वर्ड डॉक्यूमेंट को सेव करने में इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस यू का देखेंगे तो ये जो होता है सिलेक्टेड टेक्स्ट होता है उसको अंडरलाइन करने में इसका यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस भी देखेंगे तो किसी दस्तावेज या डॉक्यूमेंट को कट कर या कॉपी किए गए सामग्री जो होता है, डेटा होता है, इसको पेस्ट करने में इसका यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज देखेंगे तो एमएस वर्ड में खुले हुए दस्तावेज जो ओपन डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको क्लोज या बंद करने में इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस वाई का देखेंगे तो यह आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रीडू करने में इसका प्रयोग किया जाता है।
जिस प्रकार अंडू के प्रयोग हम द्वारा स्टेप बाय स्टेप पीछे ओर जाते हैं, उसी तरह रीडू का यूज करके स्टेप बाय स्टेप हम आगे की ओर जा सकते हैं। वही सेम चीज़ स्टेप बाय स्टेप पीछे जाने के लिए कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग किया जाता है, जिसे हम अंडू भी कहते हैं। कंट्रोल प्लस बड़ी कोष्ठ को देखेंगे तो इस शॉर्टकट कुंज से का प्रयोग करके हम चयनित टेक्स्ट को फॉन्ट का आकार या साइज जो होता है उसको एक पॉइंट बढ़ा सकते हैं। कंट्रोल प्लस छोटी कोष्ठ को देखेंगे तो इस शॉर्टकट से जो हमारा फॉन्ट होता है उसका साइज एक पॉइंट घटा सकते हैं। कंट्रोल प्लस स्पेस का यूज देखेंगे तो सेलेक्टेड टेक्स्ट में हुई किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग को हटाने के लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस डिलीट। कोई भी डेटा को माउस के द्वारा सेलेक्ट किया जाता है या करंट पोजीशन में जो रहता है उसके दाईं ओर से एक शब्द को हटाने के लिए हम कंट्रोल प्लस डिलीट का यूज करते हैं। कंट्रोल प्लस एडिट का कंट्रोल प्लस इंटर का देखेंगे तो इसके प्रयोग द्वारा वर्ड दस्तावेज यानी वर्ड डॉक्यूमेंट में एक पेज ब्रेक सम्मिलित हो जाता है। वर्ड दस्तावेज में पेज ब्रेक सम्मिलित होने के पश्चात परिच्छेद यानी पैराग्राफ अगले पेज पे या नेक्स्ट पेज पे चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस होम देखेंगे तो go to the beginning of document, अर्थात इसके द्वारा हम दस्तावेज या डॉक्यूमेंट की शुरुआत या स्टार्टिंग पॉइंट पे पहुंच जाते हैं। कंट्रोल प्लस इंड देखेंगे तो go to the end of document यानी अर्थात इससे कुंजी के द्वारा हम दस्तावेज या डॉक्यूमेंट के लास्ट में पहुंच जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस पेज अप का प्रयोग करेंगे तो इसके प्रयोग द्वारा हम वर्ड दस्तावेज को वर्ड डॉक्यूमेंट के पिछले पृष्ठ यानी प्रीवियस पेज के शीर्ष यानी टॉप पर पहुंच जाते हैं, अर्थात go to the previous page हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस पेज डाउन का प्रयोग यूज करेंगे तो इसके प्रयोग द्वारा हम वर्ड दस्तावेज यानी वर्ड डॉक्यूमेंट के अगले पृष्ठ नेक्स्ट पेज पे जो है शीर्ष पे पहुंच जाते हैं, अर्थात go to the top of next page पे पहुंच जाते हैं। कंट्रोल प्लस एफ टू का प्रयोग देखेंगे तो इस संक्षिप्त कुंजी से यानी शॉर्टकट की के प्रयोग द्वारा रिबन को दिखाया एवं छिपाया, शो एवं हिड हाइड किया जा सकता है। कंट्रोल प्लस एफ टेन का यूज करेंगे तो इससे प्रयोग द्वारा हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यानी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एप्लीकेशन विंडो को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस सी का यूज करेंगे तो इसके प्रयोग के द्वारा चयनित सेक्ट यानी सेलेक्टेड टेक्स्ट जो होता है इसके फॉर्मेटिंग की प्रतिलिपियां कॉपी बनाकर उस उसे किसी दूसरे टेक्स्ट पर लागू अप्लाई किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस डी का यूज करेंगे तो इसका प्रयोग सेलेक्टेड टेक्स्ट को दो बार रेखांकित यानी अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है। जैसे कि ये अंडरलाइन का है तो उसका ही अंडरलाइन करेंगे यदि तो दो बार अंडरलाइन होगा तो इस तरह से होगा। नेक्स्ट देखते हैं कंट्रोल प्लस शिफ्ट जी, इस की के द्वारा हम काउंट डायलॉग बॉक्स को खोल सकते हैं जहां पर दस्तावेज डॉक्यूमेंट के शब्द वर्ड, पृष्ठ, पेज एवं पैराग्राफ की लाइनों को गिना या काउंट किया जा सकता है।
नेक्स्ट देखते हैं control plus shift plus L का, इसके प्रयोग के द्वारा बुलेट बिंदु यानी बुलेट पॉइंट सम्मिलित या इंसर्ट किया जा सकता है। Control plus shift plus T का इसका प्रयोग चयनित टेक्स्ट यानी सेलेक्टेड टेक्स्ट में हैंगिंग इंडेंट को हटाने, रिमूव करने के लिए किया जाता है। Control plus alt plus C का यूज देखेंगे तो इसका प्रयोग वर्ड दस्तावेज यानी वर्ड डॉक्यूमेंट के कॉपीराइट प्रतिलिपियां बनाने के लिए किया जाता है। Shift plus alt plus T का इसका प्रयोग वर्तमान द्वारा वर्तमान समय में करंट टाइम में जो है वर्ड दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट में सम्मिलित किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं shift plus alt plus D, इसके द्वारा वर्ड दस्तावेज यानी वर्ड डॉक्यूमेंट में दिनांक को सम्मिलित या इंसर्ट किया जा सकता है। अल्ट प्लस एफ फाइव का प्रयोग देखेंगे, इसके द्वारा M S Word application window को रीस्टोर किया जा सकता है यानी दोबारा इसको लाया जा सकता है। एम एस वर्ड में किसी शब्द या वर्ड को चयनित सेलेक्ट करने के लिए उस शब्द पर डबल क्लिक किया जाता है। एम एस वर्ड में किसी पैराग्राफ को चयनित करने के लिए जो है पैराग्राफ पर तीन बार ट्रिपल क्लिक किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं स्प्लिट शीट में प्रथम सेल यानी फर्स्ट सेल का पता एड्रेस ए वन से होता है। वर्ड रैप का अर्थ टेक्स्ट का स्वतः अगली लाइन में पहुंचना होता है। स्पेलिंग चेक देखें करने के लिए, स्पेलिंग जो मिस्टेक होता है उसको चेक करने के लिए शॉर्टकट जो है आपका एफ सेवन का प्रयोग किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में watermark click page, page layout table में होता है। ब्लू पेज यानी व्यू मेनू में जो है आपका, आपका ये रिसिप्ट स्प्लिट ओपिनियन ऑप्शन का कार्य विंडो को दो भागों में विभाजित करना होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 यानी एम एस वर्ड दो, दो हज़ार दस के जो आपका टेक्स्ट अलाइनमेंट की संख्या कितनी होती है तो चार होता है। हेडर पृष्ठ, हेडर पेज का सबसे ऊपरी भाग होता है, इसे पृष्ठ के सबसे ऊपरी किनारे यानी टॉप मार्जिन में जोड़ा जाता है। हेडर का प्रयोग दिनांक, डेट, समय एवं पृष्ठ संख्या, पेज नंबर डालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। फुटर पृष्ठ यानी पेज का सबसे निचला भाग होता है, यह पृष्ठ के सबसे निचले किनारे बॉटम मार्जिन में होता है। जो पृष्ठ संख्या, फुट नोट आदि डालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के दस्तावेजों में किसी भी विशिष्ट शब्द यानी स्पेशल वर्ड को ढूंढने या फाइंड एवं उसके बदले में रिप्लेस के लिए हम फाइंड एंड रिप्लेस का उपयोग करते हैं। मर्ज सेल का प्रयोग एक से अधिक सेल को चयनित कर एक सेल में जोड़ने के लिए किया जाता है, अर्थात मर्ज सेल का अर्थ एक से अधिक सेल को मिलाकर एक सेल बनाना होता है। स्प्लिट सेल का प्रयोग एक सेल को एक से अधिक सेल में विभाजित करने के लिए किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक्सटेंशन नाम देखेंगे तो डॉट डॉक्स एक्स होता है।
यानी कोई भी फाइल हम सेव करेंगे तो लास्ट में इसका ये एक्सटेंशन फाइल होता है जिसका हम यूज करते हैं। एम एस वर्ड में टेक्स्ट का चयनित यानी सिलेक्टेड करने के लिए मिनी टूल बार या मिनी टूल बार स्वतः ही प्रदर्शित होता है। एम एस वर्ड के दस्तावेज या डॉक्यूमेंट को पासवर्ड से सुरक्षित करने के लिए इनक्रिप्टेड दस्तावेज, इनक्रिप्टेड डॉक्यूमेंट विकल्प ऑप्शन का जो है हम प्रयोग करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वेब लेआउट का तात्पर्य दस्तावेज को वेब पेज के रूप में देखने से होता है। एरियल एक प्रकार के फॉन्ट शैली होते हैं। सबसे छोटा फॉन्ट आकार आठ एवं सबसे बड़ा फॉन्ट आकार देखेंगे तो ये आपका बहत्तर होता है। नेक्स्ट देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट को माइक्रोसॉफ्ट जो आपका कॉर्पोरेशन द्वारा विकसित किया गया है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एक ग्राफिक प्रस्तुति प्रोग्राम, ग्राफिक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है। पावर पॉइंट के प्रस्तुति या प्रेजेंटेशन को स्लाइड शो के रूप में दर्शाते हैं। पावर पॉइंट के प्रत्येक प्रस्तुति प्रेजेंटेशन में स्टाइल या स्लाइड्स का क्रम देखेंगे तो ऑर्डर के अनुसार स्क्रीन पर प्रदर्शित रिप्रेजेंटेटिव होना जो है आपका स्लाइड शो कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं कट, कॉपी अथवा पेस्ट करने के लिए एडिट मेनू चयनित जो है सेलेक्ट किया जाता है। उपयोगकर्ता दस्तावेज यूजर डॉक्यूमेंट को जो नाम देता है उसे फाइल नाम कहते हैं। दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट में चिन्हित निश्चित स्थल लोकेशन पर पहुंचने के लिए बुकमार्क उपयोग होता है। नेक्स्ट देखते हैं फुटनोट अथवा एंडनोट्स का जो उपयोग रेफरेंस के लिए किया जाता है। कई क्रमिक निर्देशक के स्थान पर एक ही शॉर्टकट को निर्धारित करने को मैक्रो कहलाता है। सामान्यतः अलाइड टेक्स्ट को कॉलम में रखने की प्रक्रिया प्रोसेसर जस्टिफाइड है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में प्रयोग होने वाले कुछ महत्वपूर्ण शॉर्टकट की देख लेते हैं। तो इसमें देखेंगे तो कंट्रोल प्लस एन का यूज जो किया जाता है न्यू प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। अल्ट प्लस एच एफ या एस जो है सेलेक्ट किए गए टेक्स्ट का फॉन्ट आकार बदलने के लिए होता है। Alt plus W and Q का देखेंगे तो जूम डायलॉग बॉक्स का खोलने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एक्स का देखेंगे तो आपका स्लाइड या टेक्स्ट को कट करने में किया जाता है। कंट्रोल प्लस जेड का देखेंगे तो अंतिम लास्ट में किए गए कार्य को पूर्णतः यानी अंडू करना होता है। कंट्रोल प्लस एस से प्रेजेंटेशन को सेव करने के लिए यूज किया जाता है। Alt plus G plus G या एच का देखेंगे तो प्रेजेंटेशन में जो थीम होता है उसको इंसर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। अल्ट प्लस एच का देखेंगे तो प्रेजेंटेशन जो स्लाइड होता है उसका नक्शा या खाका या लेआउट तैयार करने के लिए किया जाता है। पेज डाउन का देखेंगे तो अगली स्लाइड पर जाने के लिए पेज डाउन का प्रयोग किया जाता है। पेज अप का देखेंगे तो आपका पिछली स्लाइड जो होता है प्रीवियस स्लाइड उस पर जाने के लिए। अल्ट प्लस एच का देखेंगे तो होम टैब पर जाने के लिए किया जाता है। F5 का देखेंगे तो स्लाइड शो को शुरू करने के लिए किया जाता है। ESC जो होता है स्लाइड को समाप्त करने के लिए यूज किया जाता है। कंट्रोल प्लस क्यू का देखेंगे तो पावर पॉइंट को बंद करने के लिए कंट्रोल प्लस क्यू का यूज किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक विकसित प्रोग्रामिंग है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आंकड़ों डाटा को संगठित अथवा व्यवस्थित यानी ऑर्गेनाइज्ड करने, गणना यानी कैलकुलेशन को पूरा करने, जो आपका निर्णय लेने, आंकड़े का ग्राफ तैयार करने, वेब पर आंकड़ों को जारी करने एवं वेबसाइट पर आंकड़ों के साथ काम करने की सुविधा प्रदान करता है। एम एस एक्सेल सभी आंकड़ों को जो है रो एवं कॉलम में व्यवस्थित करता है। कॉलम अथवा रो के व्यवस्थित या अरेंज्ड रूप को वर्कशीट कहते हैं। एक्सेल स्प्रेडशीट की मूलतः इकाई सेल होता है। एक्सेल में चयनित किए गए सेल रेंज से एक चार्ट बनाने में F11 कुंजी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, एक्सटेंड कोड को ऑन ऑफ करने में F8 कुंजी का प्रयोग किया जाता है। सक्रिय सेल यानी एक्टिव सेल में जो भी टेक्स्ट या फार्मूला निर्दिष्ट किए जाते हैं वह फार्मूला बार में यह प्रदर्शित या रिप्रेजेंट होता है। स्प्रेडशीट एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग है जो रो एवं कॉलम से बनी फाइल की तरह होता है। स्प्रेडशीट की जो है अंक गणितीय सूत्रों के द्वारा कई प्रकार की गणना की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, स्प्रेडशीट को वर्कशीट भी कहा जाता है। स्प्रेडशीट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का कार्यकारी क्षेत्र होता है। स्प्रेडशीट की संरचना एक ग्राफ पेपर के समान होता है जो पंक्तियों या कॉलम में विभाजित होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की संपूर्ण वर्कशीट या स्प्रेडशीट में कुल दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं। स्प्रेडशीट या वर्कशीट में स्थित ब्लॉक को सेल कहा जाता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कर्सर को सेल पॉइंट पॉइंटर कहते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की विंडो की मुख्यतः तीन स्प्रेडशीट होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंतिम सूत्र देखेंगे, अनुनिर्मित सूत्र होते हैं जो विभिन्न प्रकार की गणनाओं कैलकुलेशन से परिणाम प्राप्त करने में इनका प्रयोग किया जाता है। फंक्शन को सेल में चिन्हित के साथ लिखा जाता है। इसके पश्चात फंक्शन का नाम अंत में छोटे कोष्ठ या स्मॉल ब्रैकेट के अंदर वांछित सेल रेंज को परिभाषित करता है। नेक्स्ट देखते हैं, एक्सेल में फाइनेंशियल फंक्शन का प्रयोग लोन अमाउंट, ब्याज दर आदि गणना करने में किया जाता है। एक्सेल के मुख्य फाइनेंशियल फंक्शन जैसे कि देखेंगे तो DB, DDB, PT, PMT, NPER, FV और रेट आदि होते हैं। जैसे देखते हैं एक्सेल के जो है गणित और त्रि, त्रिकोणमिति फ़ंक्शन द्वारा गणितीय एवं त्रिकोणमितीय गणना जो है ट्रिगोनोमेट्री कैलकुलेशन की जाती है। एक्सेल के प्रमुख फ़ंक्शन जो देखेंगे तो ये आपका यहाँ दिया हुआ है, इसे पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं एक्सेल में स्टेटिकल फ़ंक्शन द्वारा सांख्यिकी से संबंधित गणना स्टेटिकल कैलकुलेशन की जाती है। जो है एक्सेल के प्रमुख फ़ंक्शन में देखेंगे तो एवरेज जो कि छोटी क्वेश्चन दिया है, फोरकास्ट है आपका, फ्रीक्वेंसी है, मैक्स है, मीडियन है, ट्रेंड है, मोड है आदि है। इंटरनेट नेटवर्कों का एक नेटवर्क होता है। इंटरनेट विश्व में फैली हुई विभिन्न कंप्यूटर नेटवर्कों के आपस में जुड़ने से बना विश्वव्यापी नेटवर्क है। प्रोफेसर जेसी लिकलाइडर को इंटरनेट का जनक कहा जाता है। इंटरनेट का सर्वप्रथम प्रयोग अमेरिका में सेना के लिए किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा अपार्टनेट यानी advance research project agency network नाम का एक नेटवर्क बनाया गया, जो विश्व का पहला नेटवर्क कहा जाता है। विंडो मैसेज निजी इनबॉक्स में 30 दिन तक संचित रहता है। ब्लॉक शब्द दो शब्दों यानी वेब लॉग को संयोजित या कॉम्बिनेशन है। ईमेल का आविष्कार देखेंगे तो वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। वह नेटवर्क जिसका प्रयोग किसी संगठन के लैन एवं वैन कंप्यूटर को एक दूसरे से जोड़ने में करते हैं उसे इंट्रानेट कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इंटरनेट के लिए प्रयुक्त नियम और दिशा निर्देशन को समूह को तकनीकी के रूप में नेटी नेटिकेट कहते हैं। वेब पेज के रिलोड करने हेतु रिफ्रेश बटन को दबाया जाता है। वेब पेज जो है एक दूसरे से हाइपरलिंक द्वारा जुड़े रहते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर वेब ब्राउजर होते हैं। Internet corporation for assigned name और नंबर की स्थापना देखेंगे तो उन्नीस सौ अंठानवे में इंटरनेट पर आईपीआई पता या आईपी एड्रेस तथा डोमेन नाम डोमेन नाम प्रदान करने और उसके मानक का निर्धारण के लिए की गई थी। कंप्यूटर तथा इंटरनेट के द्वारा दिया गया गैर कानूनी कार्य साइबर क्राइम कहलाता है। वेबसाइट एक्सेस करने के पश्चात सबसे पहला जो वेब पेज दिखाई देता है उसे हम होम पेज कहते हैं। किसी समस्या को सुलझाने की व्यवस्था प्रक्रिया ट्रबल शूटिंग कहलाती है। टीसीपी का पूर्ण नाम देखेंगे तो ट्रांसमीटर मिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है। नेक्स्ट देखते हैं इंटरनेट से जुड़ी कंप्यूटर को एक विशेष आईपी आईपी एड्रेस प्रदान किया जाता है जो उस कंप्यूटर की पहचान बताता है। वर्ल्ड वाइड वेब का संक्षिप्त रूप देखेंगे तो ये डब्ल्यू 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 होता है। सूचनाओं या इंफॉर्मेशन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित या ट्रांसफर करने के लिए हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो है हाइपरटेक्स्ट।
हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है। इसे का संक्षिप्त रूप जो होता है एच टी टी पी, इसका ही संक्षिप्त रूप होता है। नेक्स्ट देखते हैं वह स्थान जहां किसी उपयोगकर्ता यूजर तथा संस्था ऑर्गेनाइजेशन को अपना परिचय या संबंधित सूचना इंफॉर्मेशन को प्रकाशित करने की स्वतंत्रता होती है उसे वेबसाइट कहलाता है। जावा स्क्रिप्ट एक सॉफ्टवेयर भाषा है जिसका अभी अभिकल्प डिजाइन सन माइक्रोसिस्टम सन माइक्रोसिस्टम द्वारा किया गया था। पीएचपी का विकसित जो है वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में रामसर लेरडोफ द्वारा किया गया था। पीएचपी एक सॉफ्टवेयर भाषा है तथा इसका आप जो प्रयोग देखेंगे तो डायनामिक वेब पेज के विकास या डेवलपमेंट में किया जाता है। एचटीएमएल का पूर्ण रूप देखेंगे तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। यह वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू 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 पर वेब पेज, होम पेज अभी के डिजाइन के लिए इसका प्रयोग किया जा, जाता है। नेक्स्ट देखते हैं एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज यानी एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप देखेंगे तो एक्स एम एल होता है। एक्सटेंटेबल जो है मार्कअप लैंग्वेज का प्रयोग वेब पेज यानी के अभिलंब या डिजाइन में किया जाता है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर का संक्षिप्त रूप यू आर एल होता है। यू आर एल का विकास उन्नीस सौ चौरानवे में टिम बर्नर्स ली के तथा इंटरनेट इंजीनियर टास्क फोर्स द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं यू आर एल को वेब पता या वेब एड्रेस भी कहते हैं। किसी वेबसाइट अथवा वेब पेज का विशेष पता यू आर एल कहलाता है। नेट सर्फिंग में प्रयोग होने वाले एप्लीकेशन अथवा प्रोग्राम वेब ब्राउजर कहलाते हैं। वेब ब्राउजर को इंटरनेट नेविगेशन टूल एवं वेब क्लाइंट भी कहा जाता है। जब उपयोगकर्ता यानी यूजर इंटरनेट से जुड़कर इंटरनेट पर स्थित वेब पेज की दी गई जानकारी को प्राप्त करने के लिए वेब पेज को खोलता है तथा पढ़ता है तो इसे सर्फिंग कहते हैं। चूँकि यह सर्फिंग इंटरनेट पर होती है अतः इसे नेट सर्फिंग कहते हैं। वेब ब्राउजर एचटीएमएल में लिखे गए वेब पेजों को इंटरप्रेट, परफेक्ट एवं डिस्प्ले करता है। Opera web browser mobile phone एवं पीडीए पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस में प्रयोग होता है। ओपेरा वेब ब्राउजर का विकास ओपेरा नॉर्वे एएस द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं मोजिला फायरफॉक्स जो होता है निःशुल्क वेब ब्राउजर है। यह मोजिला कॉर्पोरेशन द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर है। मोजिला विंडो, लाइनक्स आदि प्रचलन तंत्र में प्रयोग होते हैं। गूगल क्रोम एक वेब ब्राउजर है जिसका विकसित जो हुआ था 2008 में गूगल कंपनी के द्वारा किया गया था।
गूगल क्रोम सुरक्षा प्रावधानों तथा उच्च गति के लिए लोकप्रिय है। निजी नेटवर्क या उससे अनाधिकृत पहुंच को रोकने के लिए जो डिजाइन की गई प्रणाली फायरवॉल कहला जाता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर ग्राफिकल इंटरफेस यानी ग्राफिकल इंटरफेस आधारित ब्राउजर इंटरनेट एक्सप्लोरर का विकास माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा किया गया था। इंटरनेट एक्सप्लोरर मैकिनटॉश और विंडोज परिचालन तंत्र के सभी संस्करण पर रन करता है। इंटरनेट पर प्रयोग होने वाली प्रमुख शॉर्टकट कुंजियां निम्नलिखित है, ये देख लेते हैं। तो अल्ट प्लस स्पेस दबाएंगे तो मेन मेनू को खोलने के लिए किया जाता है। अल्ट प्लस होम का देखेंगे तो ब्राउजर होम पेज लोड करने के लिए होता है। अल्ट प्लस इंटर का देखेंगे तो एड्रेस बार के लिंक को दूसरे एड्रेस बार पर खोलने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस एच का यूज करेंगे तो ब्राउजिंग हिस्ट्री को देखने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस एस देखेंगे तो खुले हुए वेब पेज को सेव करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस डी का यूज देखेंगे तो ब्राउजर में खुले हुए वेबसाइट को बुकमार्क में जोड़ने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस पी से खुले हुए पेज को प्रिंट करने के लिए, कंट्रोल प्लस you से वेब पेज का स्रोत कोड को खोलने के लिए जो है कंट्रोल प्लस you का यूज किया जाता है। Control plus shift plus delete browsing history को डिलीट करने वाली विंडो को खोल दिया जाता है। कंट्रोल प्लस जे का देखेंगे तो डाउनलोड हिस्ट्री खोलने के लिए, कंट्रोल प्लस एफ थ्री का यूज होता है वेब पेज पर सर्च करने के लिए, कंट्रोल प्लस एल और कंट्रोल प्लस डी जो होता है एड्रेस बार को जूम करने के लिए। कंट्रोल प्लस मीनस देखेंगे तो वेब पेज की सामग्री को जूम आउट करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस प्लस का यूज करेंगे तो वेब पेज की सामग्री को जूम इन करने के लिए यूज किया जाता है। कंट्रोल शिफ्ट प्लस टैब देखेंगे तो इंटरनेट पर पिछले टैब पर जाने के लिए होता है। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू या कंट्रोल प्लस एफ फोर दबाएंगे तो टैब को बंद करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। कंट्रोल प्लस एन देखेंगे तो नई ब्राउजर विंडो खोलने के लिए किया जाता है। अल्ट प्लस राइट एरो देखेंगे तो ये आपका ऑनलाइन विंडो को आगे शिफ्ट प्लस बैक स्पेस बढ़ाने के लिए पेज को रिलोड करने के लिए यूज किया जाता है। किसके लिए? एफ फाइव का यूज करेंगे तो पेज को रिलोड करने के लिए यूज किया जाता है। अल्ट प्लस जो फोर देखेंगे ये आपका ब्राउजर विंडो को बंद करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस टिप का हो जाता है गलतियों से बंद किए गए टैब को दोबारा खोलने के लिए। कंट्रोल प्लस नाइन यूज करेंगे तो ब्राउजर को ब्राउजर में खुले हुए सभी टैब के अंतिम वाले टैब पर जाने के लिए। वहीं कंट्रोल प्लस ओ का जो यूज करेंगे वेब पेज जो होता है उसको डिफॉल्ट जूम पर सेट करने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं विंडो की प्लस डी का जो यूज करेंगे ब्राउजर में खुले हुए टैब को हाइड तथा शो करने के लिए, और एफ इलेवन का यूज करेंगे फुल स्क्रीन मोड पर जाने के लिए।
नेक्स्ट देखते हैं, सर्च इंजन में वांछित सूचना यानी डिजायर्ड इंफॉर्मेशन से संबंधित कीवर्ड्स को खोलने सर्च के लिए टैप किया जाता है तथा यह संबंधित सूचना रिलेटेड इंफॉर्मेशन को खोजने वेबसाइट पर उसकी सूची लिस्ट प्रदर्शित करता है। कुछ महत्वपूर्ण सर्च इंजन देखेंगे तो याहू है, अल्टाविस्टा है, हॉटबॉट है, वेब वेब क्राउलर है और एक्साइड है। नेक्स्ट देखते हैं, फ्रेंच फ्रेंच सर्च में शब्दों में इन्वर्टेड कॉमा के अंदर रखा जाता है। यह उस वेब पेज को प्रदर्शित या दर्शाता है जिसमें पूरा जो है पेज एक साथ उपस्थित होता है। वाइल्ड कार्ड वह विशेष चिन्ह है या स्पेसिफिक साइन है जो सूचना इंफॉर्मेशन या वेब पेज को खोजने के दौरान कीवर्ड के साथ प्रयोग या प्रश्न स्टूडेंट के उदाहरण में लाया जाता है। इंटरनेट पर किसी सर्वर के प्रतिक्रिया देने में लगा समय की जांच पिंग कहलाता है। इसके द्वारा विशेष आईपी पते वाले कंप्यूटर या उपकरण की उपलब्धता की जांच की जाती है। ईमेल इंटरनेट की एक सेवा है जिसका पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। ईमेल दो सबसिस्टम यूजर एजेंट एवं मैसेज ट्रांसफर एजेंट में से निर्मित होता है। ईमेल का विकास अमेरिकी वैज्ञानिक रे टॉमलिंसन के द्वारा किया गया था। ईमेल संदेश के साथ audio, video, text, photo file संकलन कर भेजा जा सकता है जिसे अटैचमेंट्स कहा जाता है। ईमेल सर्वर प्रत्येक ईमेल खाताधारी को निश्चित स्मृति प्रदान करता है जिसे मेल बॉक्स कहते हैं। इंटरनेट पर ईमेल संदेश प्राप्त करने के लिए पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल का प्रयोग होता है तथा संदेश को भेजने के लिए सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, ईमेल प्रेशर द्वारा भेजे गए ईमेल प्राप्तकर्ता के पास न पहुंचकर मध्य में ही लुप्त हो जाना ईमेल बाउंसिंग कहा जाता है। ईमेल एड्रेस किसी विशेष मशीन का नहीं है अपितु व्यक्ति विशेष का होता है। प्रत्येक उपयोगकर्ता या यूजर का ईमेल पता भिन्न भिन्न होता है। ईमेल में प्रत्येक उपयोगकर्ता के पास अपना नाम तथा पासवर्ड होता है। ईमेल पता के मुख्य दो भाग होते हैं, उपयोगकर्ता नाम या होस्ट नाम अर्थात सर्वर नाम। उपयोग उपयुक्त दोनों भाग एक विशेष चिन्ह द्वारा जो है जुड़े रहते हैं जिसे एट the rate कहा जाता है। ईमेल पता प्रदान करने वाली प्रमुख वेबसाइट में देखेंगे तो W W Gmail dot com, W W Hotmail dot com, W W Rediffmail dot com. Next देखते हैं, ईमेल संदेश ऑक्सी टेक्स्ट प्रारूप के बाइनरी डेटा से बनता है। आस्की एक मानक स्टैंडर्ड जो कि कंप्यूटर संरचना के भिन्न होने के बावजूद टेक्स्ट पढ़ाने में सक्षम होते हैं। स्पैम अनसॉलिसिटेड वर्ड मेल तथा जंक मेल के नाम से भी जाना जाता है। इसके द्वारा वांछित ईमेल संदेश, ईमेल मैसेज को अनेक व्यक्तियों के ईमेल पते पर भेजा जाता है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा या अधिक अलग अलग स्थानों पर स्थित व्यक्ति कंप्यूटर तथा इंटरनेट की सहायता से दृश्य व श्रम, वीडियो एवं ऑडियो संवाद कम्युनिकेशन स्थापित कर सकते हैं। वर्ष 1950 में जे एल बर्नर्स द्वारा सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन शुरू किया गया था। इसके द्वारा कंप्यूटर तथा इंटरनेट के माध्यम से विश्व में कहीं भी स्थित लोगों के संपर्क स्थापित कर सकते हैं। कुछ प्रचलित सोशल नेटवर्किंग साइट देखेंगे तो जैसे फेसबुक है, याहू है, ऑर्कुट है, ट्विटर है, गूगल प्लस है और यूट्यूब है। वायरस कंप्यूटर में स्थित छोटे छोटे प्रोग्राम होते हैं। वायरस का विस्तार रूप जो होता है वो आपका एक्सटेंडेड फॉर्म यानी vital information resource under size होता है। नेक्स्ट देखते हैं, वायरस स्वयं निष्पाद्य यानी ऑटो एग्जीक्यूट प्रोग्राम होते हैं एवं कंप्यूटर में प्रवेश करने के पश्चात कंप्यूटर की फाइलों एवं उसकी कार्य प्रणाली को प्रभावित करता है। कंप्यूटर में वायरस फैलाने का मुख्य कार्य संक्रमित फ्लॉपी डिस्क, संक्रमित सीडी अथवा संक्रमित पेन ड्राइव आदि होते हैं। वायरस को सर्वप्रथम रॉबर्ट थॉम्सन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में विकसित किया गया था। इस वायरस का नाम जो रखा था कीपर, इसका सबसे पहला नाम रखा था। यदि पूछे सबसे पहला वायरस का नाम क्या था तो कीपर इसका पहला नाम था। ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेटिंग जो अर्थात जीआईएफ में 8 बिट कलर इमेज का प्रयोग किया जाता है। बिट मैप ग्राफिक्स में चित्र एवं रेखाचित्र को बिट अथवा पिक्सल में विभाजित कर कंप्यूटर संचित या स्टोर किया जाता है। वर्ष 2006 में देखेंगे तो जैक्स डॉर्स द्वारा ट्विटर की स्थापना की गई थी। इसके उपयोगकर्ता को ऑथर कहा जाता है। इसे माइक्रो ब्लॉगिंग भी कहते हैं। वर्ष 2005 में पेपाल कंपनी के तीन व्यक्तियों चार्ड हर्ली, स्टीव चेन तथा जावेद करीम द्वारा यूट्यूब को प्रारंभ किया गया था। पर्सनल ब्लॉगिंग का जनक देखेंगे तो ये आपका जस्टिन हॉल हैं। कंप्यूटर नेटवर्किंग के उपयोग किए जाने वाले विभिन्न हार्डवेयर उपकरणों कंप्यूटर नेटवर्किंग टूल कहलाते हैं, जैसे hub, repeater, switch, router, bridge, gateway आदि होता है। कंप्यूटर नेटवर्किंग में दो या दो से अधिक कंप्यूटर नेटवर्क को विभिन्न संचार माध्यमों द्वारा आपस में जोड़कर और उनके मध्य डेटा व सूचनाओं को, इंफॉर्मेशन को आदान प्रदान किया जाता है। लैन एक ऐसी कंप्यूटर नेटवर्क है जो भौतिक रूप से फिजिकल दो या दो से अधिक कंप्यूटर को भौगोलिक दृष्टि से जो है ज्योग्राफिकली एक सीमित क्षेत्र लगभग एक से दस किलोमीटर में जोड़ता है। इसी कारण यह लोकल एरिया नेटवर्क कहा जाता है। एक होता है लैन, ठीक है।
इसी को लोकल एरिया नेटवर्क कहा जाता है। घर, हाउस, कार्यालय, भवनों का छोटा समूह जो है small group of building, factory, school अथवा विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी कैंपस में कुछ किलोमीटर क्षेत्र में इसे फैला कर रखा जाता है। वर्तमान लाइन इंटरनेट तकनीकी पर आधारित होता है। लैन में प्रयोग होने वाली युक्तियां में देखेंगे तो राउटर होता है, printer, adapter, data cable, hardware, software इत्यादि होता है। Bus topology, ring topology, star topology सबसे समान लैन टोपोलॉजी होते हैं। लैन को मैन लैन को मैन तथा वैन की तुलना में मैनेज करना बहुत आसान होता है। मैन के अंतर्गत दो या दो से अधिक लोकल एरिया नेटवर्क एक साथ जुड़ सकते हैं। मैन नेटवर्क जो है किसी बड़े भौगोलिक क्षेत्र या ज्योग्राफिकल क्षेत्र जैसे देखेंगे तो शहर, कस्बा स्थित कंप्यूटर को नेटवर्क में जोड़ा जा सकता है। इसमें देखेंगे तो राउटर, स्विच और हब्स मिलकर एक मैन का निर्माण कर सकते हैं। मैन लगभग 100 किलोमीटर परिधि या रेडियस में स्थित कंप्यूटर को नेटवर्क होता है। मैन एक उच्च गति नेटवर्क है जो आवाज़, डेटा, इमेज को जो है 200 एमबीपीएस की गति तक इसके अधिक गति से आदान प्रदान या ट्रांसफॉर्मिंग कर सकता है। नेक्स्ट देखेंगे तो वैन एक विस्तृत भौगोलिक क्षेत्र यानी लार्ज ग्राफिकल एरिया एक देश, कंट्री, महाद्वीप या पूरे विश्व, होल विश्व में फैले कंप्यूटर नेटवर्क से जोड़ सकता है। वैन नेटवर्क में कंप्यूटर आपस में लीड्स, लाइन या स्विच सर्किट के द्वारा जोड़े जाते हैं। इंटरनेट और बैंकों द्वारा प्रदत्त एटीएम सुविधा वैन का ही उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं डेटा जो है इसका स्थानांतरित करने की युक्तियां और एक तरफ नेटवर्क दिया है। लैन देखेंगे तो इंटरनेट केबल्स, वाईफाई के द्वारा इसका यूज किया जाता है। मैन में देखेंगे तो मॉडम, वायर और केबल के द्वारा इसका डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। वैन में देखेंगे तो ऑप्टिकल वायर, माइक्रोवेव और सैटेलाइट के द्वारा इसमें डेटा ट्रांसफर किया जाता है। इंटरनेट एक प्रकार की लोकप्रिय प्रोटोकॉल है जो लैन में उपयोग किया जाता है। इंटरनेट लैन में कंप्यूटर को एक साथ जोड़ने की एक विधि मेथड इंटरनेट का विकास वर्ष 1973 में बॉम्बे मेटकॉप द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं एक नेटवर्क में नोड्स के परस्पर संबंध के स्वरूप नेटवर्क टोपोलॉजी कहा जाता है। नेटवर्क टोपोलॉजी यह निर्धारित करता है कि नेटवर्क की विभिन्न नोड किसी प्रकार एक दूसरे से जुड़ेंगे तथा किसी प्रकार एक दूसरे से कम्युनिकेशन स्थापित करेंगे। टोपोलॉजी निम्नलिखित प्रकार में बांटा गया है। स्टार टोपोलॉजी होता है, रिंग एवं सर्कुलर टोपोलॉजी होता है, मेश टोपोलॉजी होता है, बस टोपोलॉजी होता है और एक ट्री टोपोलॉजी होता है। स्टार टोपोलॉजी देखेंगे तो स्टार टोपोलॉजी में एक केंद्र नोड होता है, यानी सेंट्रल में एक नोड होगा जिसके अन्य सभी नोड एक ही पथ में जुड़ा होगा। ठीक है, स्टार टोपोलॉजी।
डेटा प्रोसेसिंग व संचार से जुड़े अधिकांश सूचना नेटवर्कों में प्रयोग किया जाता है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण देखेंगे तो IBM 360 होता है। स्टार टोपोलॉजी से लाभ देखेंगे तो इस टोपोलॉजी की सहायता से नेटवर्क को आसानी से बढ़ाया जा सकता है। नेटवर्क में कोई समस्या आ जाने पर नेटवर्क की किसी युक्ति या डिवाइस में कमी है उसे आसानी से खोजा जा सकता है। स्टार टोपोलॉजी से हानि देखेंगे तो नेटवर्क की सुचारू रूप से कार्यरत बनाए रखने के लिए अधिक केबल्स की आवश्यकता होती है। यदि स्टार टोपोलॉजी की केंद्रीय नोड फेल हो गया तो सारा नेटवर्क फेल हो जाता है। रिंग टोपोलॉजी देखेंगे तो रिंग टोपोलॉजी में आपका संचार अंगूठी एवं गोलाकार रूप में होता है। रिंग टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड्स दो नोड से जुड़े होते हैं, इसीलिए प्रत्येक नोड या डिवाइस में दो एन आई सी कार्ड लगे होते हैं। रिंग टोपोलॉजी में डेटा का प्रवाह केवल एक ही दिशा में होता है। रिंग टोपोलॉजी से लाभ देखेंगे तो रिंग टोपोलॉजी को स्थापित करने में कम खर्च आता है। यह नेटवर्क ट्रैफिक को बहुत कम कर देता है। यह नेटवर्क में अच्छी स्पीड प्रदान करता है। इससे हानि देखेंगे तो इस टोपोलॉजी में किसी भी नोड्स या डिवाइस में खराबी उत्पन्न होने पर संपूर्ण नेटवर्क खराब हो जाता है तथा इसके किसी डिवाइस को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट करने पर सारा नेटवर्क बाधित हो जाता है। मेश टोपोलॉजी में देखेंगे तो मेश टोपोलॉजी प्रत्येक नोड से एक से अधिक नोड से जुड़ा होता है। यह पीपी नेटवर्क विस्तार विस्तार करता है। मेश टोपोलॉजी लंबी दूरी की नेटवर्किंग जो है के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। इसे दो भागों में विभाजित किया जाता है, फुल मेश टोपोलॉजी और पार्शियल टोपोलॉजी। नेक्स्ट देखते हैं मेश टोपोलॉजी से लाभ होता है तो इन इनमें कौन सी नोड या डिवाइस खराब है आसानी से पता किया जा सकता है। यह टोपोलॉजी अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा ज़्यादा सुरक्षा या सिक्योरिटी प्रदान करती है तथा इसमें सूचना का आदान प्रदान करने के लिए कई पथ उपलब्ध होते हैं। मेश टोपोलॉजी से हानि देखेंगे तो यह अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा महंगी होती है तथा इसके लिए बहुत सारी केबल एवं एनआईसी कार्ड आवश्यकता पड़ते हैं। बस टोपोलॉजी देखेंगे तो बस टोपोलॉजी रेखीय टोपोलॉजी भी कहा जाता है। बस टोपोलॉजी के सभी नोड एवं डिवाइस एक रेखीय केबल से जुड़े होते हैं। बस टोपोलॉजी की कोएक्सियल का प्रयोग किया जाता है। इस टोपोलॉजी का प्रयोग पारंपरिक डेटा संचार नेटवर्क में किया जाता है। बस टोपोलॉजी से फायदे देखेंगे तो इसमें अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा कम केबल की आवश्यकता होती है। यह टोपोलॉजी छोटी नेटवर्क के लिए प्रयुक्त है। इससे हानि देखेंगे तो अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा आदि इसकी गति जो होता है बहुत कम होती है। इसमें केबल खराब हो जाने से जो है सभी डिवाइस का नेटवर्क खराब हो जाता है। नेक्स्ट है ट्री टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी का एक रूप ट्री टोपोलॉजी भी है, अर्थात बस टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी का प्रयोग करके ट्री टोपोलॉजी का जो है उपयोग होता है।
ट्री टोपोलॉजी के ट्विस्टेड पेपर केबल का प्रयोग किया जाता है। ट्री टोपोलॉजी से लाभ देखेंगे तो अगर नेटवर्क में कोई कमी आ जाए तो उसे खोजना आसान होता है, या अन्य टोपोलॉजी की अपेक्षा महंगी होती है। आईपी एड्रेस इंटरनेट सेवा प्रदान प्रदाता इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर द्वारा इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर या उपकरण, कंप्यूटर या डिवाइस को जो है उसकी पहचान के लिए दिए जाने वाले विशेष अंकी पता यानी न्यूमेरिकल नंबर जो होता है ये होता है। संपूर्ण विश्व में इंटरनेट से जुड़े किन्हीं दो कंप्यूटरों का आईपी एड्रेस एक समान नहीं हो सकता है। IPv4 एक संख्यात्मक एड्रेस है जिसके बाइनरी बिट्स को जो है एक डॉट द्वारा अलग किया जाता है। IPv4 address का आकार 32 बिट या 4 बिट का होता है। IPv4 में जो है चार संख्या सम्मिलित हैं जिनसे प्रत्येक में एक से तीन अंक होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं IPv4 में प्रत्येक संख्या या नंबर या अंक और डिजिट्स के समूह को अलग करने के लिए एकल डेटा का जो है एकल डॉट का पर उपयोग किया जाता है। प्रत्येक चार संख्या पर जीरो से 225 तक परास में रह सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं IPv4 header क्षेत्रों की संख्या 12 होती है। इसकी व्यवस्था में कुल दो पावर बत्तीस आईपी एड्रेस प्रदान किए जा सकते हैं। जैसे कि देखेंगे तो sixty six point one seven one point two four eight point one seven zero. I P V four six देखेंगे इंटर प्रोटॉन की सबसे नवीनतम संस्करण है। इनका आकार देखेंगे तो 128 बिट या 16 बाइट का होता है। यह एक अल्फान्यूमेरिक एड्रेस है जिसमें बाइनरी बिट्स को एक कॉलम द्वारा अलग किया जाता है। इंटरनेट सेवा प्रदाता ISP द्वारा प्रदान या प्रोवाइड किए जाने वाला वह पता है या एड्रेस है जो कभी नहीं बदलता है, अर्थात अस्थायी रहता है। स्थैतिक आईपी एड्रेस कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं इंटरनेट सेवा प्रदाता द्वारा प्रदान किए जाने वाले वह पता जो बदलता रहता है अर्थात अस्थायी रहता है उसे गतिक आईपी एड्रेस कहला जाता है। डोमेन किसी वेबसाइट का पता या एड्रेस होता है जिसका प्रयोग यूजर उपयोगकर्ता तथा तब करता है जब इंटरनेट पर किसी विशेष स्पेशल वेबसाइट को देखने की आवश्यकता होती है। जैसे कि आप देखेंगे तो S S C G C P dot com, तो ये जो हो गया स्पेशल वेबसाइट का जो है डोमिसाइल हो गया और इसी से इसका सर्च किया जाता है। समसामयिक घटना चक्र की प्रकाशन की साइट है जिसे हम डॉट कॉम जो है डोमेन यूज किए हुए हैं। डोमेन नेम से में अधिकतम जो है आपका तिरसठ कैरेक्टर हो सकते हैं जिसके अक्षर, संख्या अथवा संयोजक हो सकता है और साथ ही चार कैरेक्टर डोमेन एक्सटेंशन जो होता है जिसे dot net, dot O R G और डॉट कॉम ये आपका एक्सटेंशन डोमेन है आदि के पहचान आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है।
डोमेन नेम में वेबसाइट का नाम और एक्सटेंशन से नाम सम्मिलित के डॉट का नाम एक्सटेंशन को अलग किया जाता है। डोमेन डॉट के बाद लिखे जाने वाला अंतिम भाग को देश अथवा संगठन, कंट्री या ऑर्गेनाइजेशन प्रदर्शित करता है, जिसे टॉप लेवल डोमेन या डोमेन सूचक भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं टॉप लेवल डोमेन एक्सटेंशन के कुछ लोकप्रिय उदाहरण देखेंगे तो डॉट कॉम होता है, जिससे कि आपका कॉमर्शियल होता है, एजुकेशन में डॉट ईडू लग जाता है, ऑर्गेनाइजेशन में डॉट ओ आर जी लग जाता है, गवर्नमेंट में डॉट ओ जी ओ वी लग जाता है और मिलिट्री में डॉट एम I L संगठन में लग जाता है। टॉप लेवल डो, डोमेन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, जेनेरिक टॉप लेवल डोमेन और एक होता है country code top level domain. Generic top level domain देखेंगे तो इस डोमेन नेम द्वारा किसी संगठन आदि को प्रदर्शित किया जाता है। इसमें तीन या तीन से अधिक कैरेक्टर हो सकता है, जैसे कि देखेंगे तो डॉट कॉम कॉमर्शियल। ऐसे ही डॉट बीज देखेंगे बिजनेस के लिए, डॉट एजुकेशन देखेंगे, डॉट ओ आर जी देखेंगे, डॉट गवर्नमेंट देखेंगे और country code top level domain देखेंगे तो इसमें आपका डोमेन नेम द्वारा किसी देश को प्रदर्शित किया जाता है, जैसे डॉट इन तो इंडिया के लिए, dot U S United State of America के लिए, जैसे ही डच के लिए डी के यूज होता है, कनाडा के लिए सी ए यूज होता है, एट के लिए यानी ऑस्ट्रेलिया के लिए यूज होता है। ऐसे भौतिक माध्यम जिसके द्वारा एक कंप्यूटर से भेजी जाने वाली सूचना एवं संकेत नेटवर्क से जुड़े दूसरे कंप्यूटर तक पहुंच जा सकती है, संचार माध्यम कहलाता है। संचार माध्यम प्रायः दो प्रकार के होते हैं, तारयुक्त संचार माध्यम और बेतार संचार माध्यम। देखेंगे तारयुक्त संचार माध्यम के अंतर्गत धातु या फाइबर के बने हुए तार आते हैं जो विद्युत संकेतों अथवा प्रकाशकीय संकेतों के रूप में डेटा या सूचना को एक उपकरण से दूसरे उपकरण तक पहुंचाते हैं, जैसे युग्म तार, कोएक्सिस केबल, प्रकाशीय तंतु आदि होते हैं। युग्म तारा जो देखें, युग्म तार जो होता है आपस में लिपटे हुए तांबे से बने दो तार होते हैं जिन पर कुचालकों यानी नॉन कंडक्टर की परत चढ़ी होती है। ऐसे तार ऐसा संतुलित माध्यम बनाता है जिससे केबल में अधिक शोर या नॉइज न हो। नेक्स्ट देखते हैं युग्मक तार संकेत संकेतों को रिपीटर के बिना एक किलोमीटर की दूरी तक ले जाने में सक्षम होते हैं। कोएक्सियल केबल के केंद्रीय ठोस चालक के बाहरी आवरण पर चालक तार की जाली यानी सील्ड बनी रहती है और दोनों के बीच प्लास्टिक का कुचालक रहता है। तार की जाली या सील्ड भी कुचालक से ढकी रहती है। नेक्स्ट देखते हैं कोएक्सियल केबल के व्यतीत 300 से 400 एमएच तक होती है, जो निम्न बिट्स त्रुटि दर के उच्च गति डेटा जो है संचार की सुविधा प्रदान करती है। प्रकाशीय तंतु प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित होते हैं। प्रकाशीय तंतु तकनीकी में तंतु या फाइबर माध्यम सिलिका, कांच अथवा प्लास्टिक मिलाकर बने हुए पतला तंतु होते हैं, लगभग बाल के आकार के होता है तथा संकेत प्रकाशन की संपदाओं में मिलकर बना होता है।
प्रकाशीय तंतु लचीला और पारदर्शी होते हैं। इंटरनेट केबल द्वारा जो है कंप्यूटर और नेटवर्क युक्तियों डिवाइस जैसे मॉडेम, स्विच, राउटर, टेलीफोन आदि के एक स्थान नेटवर्क के भीतर परस्पर जोड़ा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे तो एफ टी टी एच निर्बाध उच्च गति इंटरनेट सेवा प्रदान करता है। एफ टी टी एच विश्वसनीय जो है रिलायबल, मापीय और सुरक्षित होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बेतार संचार माध्यमों के द्वारा डेटा तथा सूचना तरंगों के रूप में एक उपकरण से दूसरे उपकरण तक पहुंचाई जाती है। बेतार संचार माध्यम तकनीकी से रेडियो तरंगे अथवा अवरक्त तरंगे का प्रयोग करके कम दूरी के नेटवर्क के लिए जो है स्थापित कर डेटा आदान प्रदान किया जाता है। संचार उपग्रह जो है कम्युनिकेशनल सैटेलाइट एक बेतार संचार वायरलेस कम्युनिकेशन माध्यम है जो सुदूर प्रदेशों और संसार के किसी भी स्थान में संचार उपलब्ध कराना सक्षम होता है। वाईफाई एक जो देखेंगे बेतार एरिया नेटवर्क है जो 2.4 गीगाहर्ट्ज UHF ultra high frequency तथा 5 गीगाहर्ट्ज जो SHF super high frequency की रेडियो तरंगे के माध्यम से किसी इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण को डेटा आदान प्रदान करने अथवा इंटरनेट से जुड़ी सुविधाएं प्रदान करती है। कंप्यूटर की कुछ विविध देख लेते हैं। आंकड़ों सं, सं, आंकड़े संचारण की गति को मापने की बाइट प्रति सेकंड कहते हैं। सिलिकॉन की एक सेमीकंडक्टर, इसका प्रयोग कंप्यूटर के चिप बनाने में किया जाता है। इंडिया का सिलिकॉन वैली जो है आपका बेंगलोर को कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। डेटा प्रोसेसर के लिए कंप्यूटर बाइनरी भाषा का उपयोग करते हैं। एक व्यक्ति जो अपनी विशेषताओं से दूसरी लोगों के कंप्यूटर को एक्सेस करते हुए अवैध रूप से जानकारी प्राप्त करते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं, उसे हैकर कहा जाता है। कंप्यूटर टाइपिंग में अपनी त्रुटि को तुरंत पलटने एवं उनके लिए अंडू कमांड का प्रयोग करते हैं। आईएसपी का तात्पर्य इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है। माइक्रोसॉफ्ट एएसपी प्रोग्रेसिंग भाषा नहीं है। इंटरनेट से एक फाइल को आप आपके कंप्यूटर के स्थानांतरित करने की प्रक्रिया डाउनलोडिंग कहा जाता है। वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखते हैं, किसी क्रिम, क्रिमिनल कंप्यूटर से हटा दिया जाए दिया जाए या क्षतिग्रस्त फाइलों को वापस पाने एवं पढ़ने की क्षमता कानूनी परिवर्तन विशिष्ट का एक उदाहरण है, जिसे कंप्यूटर फोरेंसिक फोरेंसिक कहा जाता है। पर्सनल कंप्यूटर को नेटवर्क के रूप में देने के एक साथ संयोजक किया जा सकता है। डीवीडी का तात्पर्य जो देखेंगे तो डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क होता है। इंटरनेट से खाते जुड़ने की प्रक्रिया साइन इन कहा जाता है। इंटरनेट की एक होस्ट दूसरे होस्ट से आईपी एड्रेस द्वारा ढूंढ पाता है। वेबसाइट किसी निर्दिष्ट कंपनी के स्वामित्व में स्थित सूचना स्थल को कहा जाता है। वेब पेज बनाने के लिए टेक्स्ट एडिटर के लिए लिखे गए एचटीएमएल H T M L code text का प्रयोग होते हैं। एम सी ए का पूरा नाम देखेंगे तो मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन होता है। कंप्यूटर का वर्ड मेमोरी स्टोरेज से संबंधित होता है। मिनी कंप्यूटर जो आपका पर्सनल कंप्यूटर का एक उदाहरण है। पेस पी ए सी पेस एक सुपर कंप्यूटर है जिसका निर्माण डी आर डी ओ द्वारा किया गया है। पद डी एन सी में अभिप्राय देखेंगे तो डोमेन नेम सिस्टम है। आई वी आर विस्तृत रूप से इंटरएक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स होता है। द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर के मुख्य इलेक्ट्रॉनिक्स अथवा अवयव के रूप में जो है ट्रांजिस्टर का उपयोग किया गया है। सी डी एम ए जिसका जो फुल फॉर्म देखेंगे कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस होता है। कैलेंडर से संबंधित जो देखेंगे वाई टू के एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग समस्या थी जिसे मिलेनियम बग कहते हैं। यू I D A I आधार से संबंधित होने के कारण प्रसिद्ध है। ओ सी आर देखेंगे तो ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन होता है। ईमेल एड्रेस के दो भाग यूजर नेम और डोमेन नेम होता है। कंप्यूटर के मॉनिटर पर संकेत या पॉइंटर हाथ का ले लेता है जबकि यह हाइपरलिंक पर होते हैं। प्रथम जनरेशन कंप्यूटर की विशिष्टता विशिष्टता देखेंगे तो वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया गया था। सर्वर कंप्यूटर जो नेटवर्क के संयोगी दूसरे कंप्यूटर को स्रोत प्रदान करते हैं। यदि पहले से सेव की गई फाइल में कुछ बदलाव किया जाए तो बदलाव को स्टोर करने के लिए पुनः सेव करना चाहिए। कंप्यूटर एवं इंटरनेट का उपयोग करने वाली एवं इनका उपयोग न करने वाले लोगों के बीच के अंतर डिजिटल डिवाइडेड कहलाता है। स्टोरेज जो बिजली बंद होने के बाद डेटा स्टोर करता है या रखता है उसे नॉन वोलाटाइल स्टोरेज कहा जाता है। किसी कंप्यूटर का CPU control memory arithmetic logic unit को संश्लेषित करता है। कंप्यूटर की संभवतः क्षमता को मापने की इकाई को M I P S million instruction प्रति सेकंड है। कंप्यूटर डेटाबेस में संचित पाठ एवं चित्रमय सूचना को जो विधि सिस्टम टेलीफोन नेटवर्क के माध्यम से टेलीविजन पर्दे पर प्रदर्शित करने के लिए संप्रेषित करते हैं उनको उनका जो नाम दिया जाता है वीडियो कॉन्फ्रेंस दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कंप्यूटर पार्लेसी के संदर्भ में चीप ज्वेलरी का अर्थ अर्धचालक से है। रेडियो ट्रांसमिशन में जो एफएम का अभिप्राय फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होता है। प्राथमिक कुंजी ऐसी कुंजी है जो अद्वितीय आंकड़ा संचय सारणियों में अभिलेख को पहचानती है। संबंधक आंकड़ा संचय देखेंगे तो रिलेशनल डेटाबेस बहुत सारणियों मल्टीपल टेबल पर आधारित आंकड़ा संचय है, जबकि नेटवर्क का आंकड़ा संचय के आंकड़े संजाल में व्यवस्थित होते हैं। वह फ्लाइट फ़ाइल एकल सारणी पर आधारित होती है। आंकड़ा संचिका को विस्तृत पर्ण का उपयोग करके निर्मित कार्यशीट कहलाती है। विंडोज़ परिचालन तंत्र या ऑपरेटिंग सिस्टम में कंप्यूटर के निवेश इनपुट एवं निर्गत आउटपुट के विवरण प्राप्त करने के लिए प्रलेखन एवं आइकॉन को क्लिक करना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा लोकप्रिय विस्तृत पर्ण स्प्रेडशीट क्रमशः एम एस एक्सेल में होता है। एम एस वर्ड टूल बार सक्रिय प्रलेखन प्रदर्शन के वर्धन करने या समन्वय में मदद करता है। एम एस आउटलुक वह प्रक्रिया सामग्री अनुप्रयोग है जो अपने ही कार्यालय में लोगों के सूचना प्रदान करने या बांटने के लिए प्रयुक्त होते हैं। डॉस, यूनिक्स, विंडोज़ परिचालन तंत्र, ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, जबकि एम एस वर्ड शब्द शब्द संसाधन वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होते हैं, परिचालन तंत्र नहीं होते हैं। एम एस एक्सेल में किसी आंकड़े को वर्णानुक्रम के आरोहण क्रम या अवरोही क्रम में पुनर्व्यवस्थित करने के मदद देने वाले आदेश निर्देश आंकड़े सॉर्ट कहलाते हैं। किसी कंप्यूटर में कंपाइलर होता है, यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। सीपीयू को मुख्य मेमोरी से जोड़ने वाले तारों के समूह को एक्स एड्रेस बस कहा जाता है। इंटरपर्सनल जो है कंप्यूटर के एक पटल की कुंजी है, किंतु परंपरागत टाइप टाइपराइटरों में उपलब्ध नहीं होते हैं। आईटी का विस्तृत रूप देखेंगे तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होता है। एक कंपार्टमेंट डिस्क यानी सीडी में प्रकाशित या ऑप्टिकल प्रकार की डेटा भंडारित पद्धति होती है। डेटाबेस रिकॉर्डेड का कलेक्शन है। कंप्यूटर में जो देखेंगे आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट होते हैं। कंप्यूटर में पासवर्ड तंत्र अनाधिकृत अभिगमन से सुरक्षा करता है। कंप्यूटर से संबंधित रोम देखेंगे तो रीड ओनली मेमोरी होता है। डीओएस देखेंगे तो डिस्क संचालन प्रणाली है। इंटरनेट एक्सप्लोरर देखेंगे तो वेब ब्राउजर होता है। कंप्यूटर के मॉनिटर एवं आउटपुट साधन का उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं लैपटॉप मिनी कंप्यूटर का उदाहरण है। सी डैक का अर्थ centre for development on advance computing होता है। एमपी थ्री फ़ाइल हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है क्योंकि ये एक तरह का सॉफ्टवेयर है। ईमेल भेजने, पत्र लिखने के समान होते हैं। शॉर्टकट डेटा, शॉर्टकट डेस्कटॉप पर प्रयोक्ता को प्रोग्राम या फ़ाइल तक तुरंत पहुंचाता है। Microsoft Office, Android, Excel, PowerPoint, Word में से एंड्रॉयड मोबाइल जो है फ़ोन ऑपरेटिंग सिस्टम है भिन्न प्रकार के होते हैं। ये आपका एंड्रॉयड जो है मोबाइल फ़ोन में यूज होता है, तो इसीलिए अलग कहा जाएगा। एलईडी, एलसीडी, सीआरटी मॉनिटर के विभिन्न रूप से संबंधित है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस होते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं सीपीयू। सीपीयू का फुल फॉर्म देखेंगे सेंट्रल प्रोसेस यूनिट होता है। कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में ये काम करता है। यूनिक्स, एमएस डॉस, वाइवो, विंडोज में से वाइवो जो होता है कंप्यूटर ऑपरेटिंग पद्धति नहीं है, क्योंकि यूनिक्स जो है एमएस डॉस और विंडो आपका कंप्यूटर कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक्सेल, वर्ड, आउटलुक, इम्प्रेस में से इम्प्रेस प्रोग्राम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के पैकेज के भाग नहीं है। कंप्यूटर कंपनी देखेंगे तो एप्पल का संस्थापक स्टीव जॉब्स है। यूपीएस, सीपीयू, यूएसबी, रैम में कंप्यूटर मेमोरी को निर्देशित करने के लिए रैम शब्द का उपयोग होता है। हार्डवेयर का संबंध कंप्यूटर से है। फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग है। एलईडी का पूर्ण रूप देखेंगे तो लाइट एमिटिंग डायोड होता है। कंप्यूटर माउस का आविष्कार डगलस एंजेल वर्ट के द्वारा किया गया है। कंप्यूटर से हटाया गया डेटा डिस्क पर तब तक रहता है जब तक कि रिसाइकलिंग बिन को खाली न किया जाए। कंप्यूटर में मॉनिटरिंग को पर टिमटिमाता हुआ जो ब्लिंकिंग लंकिंग टाइप किए गए अक्षरों के जो आपकी स्थिति को दर्शाता है उसे कर्सर कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं डीबीएमएस का फुल फॉर्म जो देखेंगे तो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है। कोई भी वेबसाइट हम बनाते हैं उसका बैकएंड जो होता है यानी जहाँ पर डेटा स्टोर होता है इसी को आपका डीबीएमएस कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे निर्गत या आउटपुट साधन आंकड़े देखना और प्रिंट करना संभव बनाता है। लाइन को देखेंगे तो लोकल एरिया नेटवर्क के एक छोटे सिंगल सेट नेटवर्क संदर्भित करते हैं। नेक्स्ट देखेंगे dot matrix inkjet laser printer के प्रकार होते हैं। प्रिंटर एक तरह का आउटपुट डिवाइस होता है। कंप्यूटर वर्ल्ड में पेन ड्राइव डेटा स्टोरेज का माध्यम है। पेन ड्राइव आपका इनपुट डिवाइस होगा। फेसबुक, ट्विटर, ऑर्कुट, ओपेरा में से ओपेरा जो है आपका सोशल नेटवर्किंग नहीं है, क्योंकि ओपेरा जो होता है ये आपका वेब ब्राउजर होता है, इसीलिए आपका जो है जो सोशल नेटवर्किंग नहीं है। तो इस तरह से आपका कंप्यूटर का क्लास यहाँ पर एंड होता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ दोस्त, यदि इस बुक का कंप्लीट सिलेबस देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के इस बुक का पूरा जो है सिलेबस देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।